नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हैं DigiTechTalk. और हम लोग आज बहुत ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में जानने वाले हैं, Indian contribution to current medical system. चाहे वो Ayurveda से लेकर yoga तक जो भी सारी चीज़ें हैं हम लोग उसको जानेंगे कि कैसे कैसे मेडिकल नॉलेज को शार्पन करने में मदद की है हम लोगों ने, इंडियंस ने। और इसी वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि कौन से ऐसे सात कंट्रीब्यूशन थे जिसको आज भी वर्ल्ड वाइड नोन है और आज भी लोग मानते हैं इन कंट्रीब्यूशन को। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे सबसे पहले कंट्रीब्यूशन की तरफ। तो हमारा सबसे पहला जो कंट्रीब्यूशन है वो Ayurveda है। Ayurveda आजकल इतना ज़्यादा पॉपुलर है लोगों के बीच में, लोग इसको जानने लगे हैं, समझने लगे हैं। और ये जो हर्बल बेस्ड सिस्टम है इस पे बेस्ड है, जो हमारे प्लांट से herbs निकलती है डायरेक्ट। लेकिन आपको ये जान के हैरानी होगी कि ये करीब करीब फर्स्ट मिलीनियम बीसी एक चरखा संहिता लिखी गई थी, जो कि फर्स्ट आयुर्वेदिक कंपाइलेशन थी, रेमेडीज ऑफ न्यूमरस डिजीज और डाइजेशन, मेटाबॉलिज्म, इम्यूनिटी से रिलेटेड। तो आज भी इन सब चीज़ों को प्रैक्टिस किया जाता है। कुछ फेमस जड़ी बूटियों के बारे में आप लोगों को पता होगा, जैसे अश्वगंधा है, आंवला है, भिटकरी, हरीटाकी, ब्राह्मी, ये सारी काफ़ी सारी हमारी Ayurveda में इन सब चीज़ों के बारे में जिक्र है। तो Ayurveda एक सबसे पहला ऐसा कंट्रीब्यूशन था जिसने वर्ल्ड वाइड लोगों को बताया कि भाई प्लांट से भी हम लोग, हर्बल मेडिसिन से भी हम लोग चीज़ों का उपचार कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। दूसरा कंट्रीब्यूशन जो हमारा था, तो ये जो दूसरा कंट्रीब्यूशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है, जिसको हम लोग आज तक सिद्धा मेडिसिन भी कहते हैं। तो Ayurveda हमारे नॉर्थ में काफ़ी, नॉर्थ India में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर था, क्योंकि हम लोग को herbs बारह महीने मिल जाती थी, मौसम उस टाइप से रहता था कि हमको herbs की इतनी प्रॉब्लम नहीं रहती थी। लेकिन साउथ में एक कह सकते हैं आप मेडिकल विज्ञानी थे, सिद्धा जिनको कहा जाता है, उन्होंने फिफ्थ बीसी में ही अपने ऐसे कुछ फ्रूट्स, मिक्सचर, मेटल्स का यूज़ करके बनाए थे, जो कि आपके किसी भी इलाज में जो बीमारी है उसमें हेल्प कर सके उसको मिटाने में। तो ये सबसे पहला वैसा कंट्रीब्यूशन था जिसमें आप मेडिसिन बना के स्टोर कर रहे थे। तो ये आज भी हम लोग करते हैं, लेकिन ये जो फॉर्मूला था, ये जो बनाने की तरकीब थी, ये हमारे जो पुराने इंडियन मेडिकल जो साइंस है उसमें काफ़ी प्रचलित थी।
ये जो तीसरा कंट्रीब्यूशन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को पता ही होगा कि Susruta जो थे उनको फादर ऑफ सर्जरी भी कहा जाता है। उन्होंने सुश्रुत संहिता लिखी थी जिसमें उन्होंने 300 से ज़्यादा सर्जिकल प्रोसीजर और 120 सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में लिखा है। वो एक क्लासिफाइड जो सर्जरीज के ज्ञाता थे, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में वो सर्जरीज करते थे, बोन से लेके टिश्यू को जोड़ना, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें वो करते थे। आईज़ की सर्जरी के कुछ पिक्चर्स आपको दिखेंगे अगर आप ऑनलाइन सर्च करोगे। स्किन को कैसे एक साथ जोड़ के रखना है, किस कौन सा टाइप का थ्रेड यूज़ करना है, काफ़ी सारे इन्होंने पायनियर दिए थे उस फील्ड में, सर्जरी की फील्ड में, तो आज तक उनको फादर ऑफ सर्जरी भी कहा जाता है। मैं बोलूँगा कि ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन होगा इंडियंस का करंटली मेडिकल साइंस के ऊपर। चौथा जो बिगेस्ट कंट्रीब्यूशन था वो था plastic surgery. ये 2000 बीसी में प्रैक्टिस किया जाता था इंडियन सर्जन्स के द्वारा, डिफरेंट डिफरेंट मेथड यूज़ करके डिफरेंट बॉडी पार्ट को करेक्ट करते थे वो लोग, बिना एनेस्थीसिया के यूज़ करते थे ये सब टेक्निक्स और टूल्स और इंस्ट्रूमेंट उन्होंने काफ़ी डेवलप किए थे उस टाइम के। अभी तक हमारे पास इंडियन एंशिएंट टेक्स्ट अवेलेबल है जो कि डेवलप किए गए हैं अभी कि उस टाइम पे लोग कैसे सर्जरी किया करते थे। और उस टाइम पे आपको जानने जान के हैरानी होगी कि जो plastic surgery नहीं करते थे, डेंटल सर्जरी भी किया करते थे जो plastic surgeon थे। तो स्टूडेंट्स को प्रॉपरली ट्रेन किया जाता था उस टाइम पे भी, छः साल की ट्रेनिंग दी जाती थी और फिर उनको ट्रेनिंग के बाद ये सर्जरीज करने के लिए एक ओथ दी जाती थी और उसके बाद उनको तब शुरू किया जाता था। वो आज भी हमारे मेडिकल साइंस में प्रैक्टिस होता है वो चीज़। पांचवा जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक कंट्रीब्यूशन था जो लेप्रोसी जिसको कहा जाता है, जो इन्फेक्शन हो जाता है स्किन में, या तो वो बचपन से ही होती है, बर्थ वाइज होती है, या तो बड़े होके लोग एक दूसरे से इन्फेक्शियस होके उसको करते। तो India में जो Susruta थे उन्होंने अपनी बुक्स में इसके बारे में आराम से अच्छे से समझाया हुआ है कि इसको कैसे क्योर किया जा सकता था। ये काफ़ी बड़ी एक प्रॉब्लम थी Ancient India में, जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन माइकोबैक्टीरियम लेप्रे करके एक बैक्टीरिया होता है जिसकी वजह से आज भी आप लोग देखते होंगे कि काफ़ी है, बट इसका इलाज जो है काफ़ी पहले निकाल लिया गया था, तो हम ही लोगों ने इसका इलाज निकाला था। ये भी एक काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन था इंडियंस का। जो सिक्स कंट्रीब्यूशन के बारे में हम लोग अगर बात करें तो उपेंद्र नाथ ब्रह्मचारी जी थे। इन्होंने black fever नामक जो बीमारी होती है जिसकी वजह से काफ़ी सफ़र किया था नाइन्टीज़ के जो एरा है उसमें लोगों ने, तो उनकी इन्होंने मेडिसिन डिस्कवर की थी यूरिया स्टिबेमिन, और ये बेंजीन रिंग के ऊपर एंटीमनी और डिफरेंट कंपाउंड उन्होंने फंक्शनल ग्रुप लगाए इन्होंने इस कंपाउंड का आविष्कार किया। ये नोबेल प्राइज इन मेडिसिन के लिए भी इनको वो नॉमिनेट किया गया था, बट अनफॉर्चुनेटली ये जीते नहीं। बट इनकी इस डिस्कवरी की वजह से through out the world eradication हो गया था हमारे black fever का। तो ये भी एक काफ़ी सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन बोला जाता है इंडियंस का मेडिसिन को लेके। और लास्ट तो आपको पता ही है, last but not the least, yoga. हम लोग के इंडियन मेडिकल कंट्रीब्यूशन के बारे में बात ही नहीं कर पाएँगे अगर हम लोग yoga के बारे में बात ना करें। भले ही हम लोग को इंडियंस ने इस चीज़ को प्रैक्टिस करना छोड़ दिया है, कम कर दिया है, लेकिन ये बहुत एक अच्छा की माना जाता है सेल्फ डिसिप्लिन का, स्ट्रेस को रिलीव करने का और ओवरऑल फिटनेस को भी बिल्ड करने का। इवन कई सारे आसना में हमारे मूड स्विंग्स को कैसे कंट्रोल किया जाए, हमारे ब्रेन को कैसे कंट्रोल किया जाए, उन सब चीज़ों के बारे में बताया है। बिल्कुल ओपन बुक है ये, लेकिन काफ़ी कम लोग आजकल इसको प्रैक्टिस करते हैं। बहुत सारे आपको दिखेंगे जिम्स में जाते हुए, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें करते हुए। बहुत कम लोग हैं जो इसको प्रैक्टिस करते हैं। मोस्टली फॉरेनर्स इसको ज़्यादा प्रैक्टिस करना इन लोगों ने शुरू किया है, इन लोगों को इसकी वैल्यू पता चली है। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को भी इसकी वैल्यू पता चलेगी, आप लोग भी yoga करना शुरू करेंगे। तो इसी के साथ लेता हूँ मैं अलविदा। Thank you so much, आप वीडियो में लास्ट तक बने रहे हैं। प्लीज़ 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 अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी, एक लाइक, एक सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।